विल्लाहिवार्वाइन अर्वाहिएम, असलाम अलेकुम, चैप्टर 3, क्यूब एंड क्यूब रूट्स, उसका कॉस्चिन नम्र 3 और पार्ट 3 हम करने लगे हैं, पार्ट 2 तक हमने कर दिया था, पार्ट 3 से भी हम पर आगे करते हैं, उसमें भी उसने क्या कहा है, हमें के फा में सब्द्रफ़ाइन या उसके लिए हम क्या करेंगे इसके प्राइप फैंड लूट कर लेंगे, जो भी नम्र हमें दिया हुआ होता है, नम्र अब आपक स्पास क्या है 27,000, 27,000 के हम क्या करेंगे, प्राइम फैंड कर務द्र्फ़ाइन आए शीरों लींगे क्या नास् बि तो पर चला जाएगा last digit 0 है 2, 6, 12, 7, 14, 5, 10, 2, 0 is 0 फिर से देखिए हम देखने हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है 236, 236, 27, 14, 25, 10, ठीक हो किया जी इसको मैं क्या करती हूं कि अब 5 पर डिवाइब कर देती हूं रहा हमारे 5 पर करके हूं तो क्या आ जाएगा 5, 6, 30 आ जाएगा हमारे पास और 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 5, 7, 35 आ जाएगा और 5, 5, 25 आ जाएगा पिर से इसको or 5 पर डिवाइट करदें 5 1 is 5, 1 बचेगा, 5 3s are 15, 2 बचेगे, 5 5s are 25 बचेगा, फिर से इसको 5 पर ही डिवाइट करते हैं, हम 5 2s are 10, 5 7s are 25 बचेगा, 5 7s are 35 बचेगा, 3 27 आ गया, 3 की टेबल का नमबर है, 3 9s are 47, 3 3s are 9, और 3 1 is 3, चीक होगे, यह देखने से पता चल रहा है, कि यह एक perfect cube है, बेखे, यह 2 का cube, यह 5 का cube, यह 3 का cube, इसको हम यहाँ पे लिखते हैं पहले, यह सिर्फ मैं लगाती हूँ, उसको carry जो इसका होता है, अच्छा जी लिखेंगे हम 2 into 2 into 2 multiplied by 3 into 3 into 3 3, और 5, 5 और यहाँ पे एक और 5 आजाएगा, और इसके साथ ऊपर क्या आजाएगा, cube root आजाएगा हमारे पास, ठीक होगे अच्छी, अब हम इसको क्या करते हैं, sets की form में लिखते हैं, 3 3 का set, 2 power 3, यहाँ पे भी है, multiplied by 3 power 3 multiplied by 5 power 3 आजाएगा, अब cube और cube root आपस में cancel हो जाएगा, तो आज है का हमारे पास 2 cross 3 cross 5, 2 3s are 6, 5s are 30, हमारे पास इसका answer बन जाएगा, यानि कि 30 जो है, उसका अगर हम cube लेते हैं, तो हमारे पास answer क्या आजाता है, 27,000 उसका answer आजाता है, तो उसने यहीं पूछा था, कि 27,000 जो है, वो किसी का perfect cube है, तो हंजी वो perfect cube है, किसका है, 30 का perfect cube है, question number 3 का part 3, यहाँ पे complete होगा, part 4 देखते हैं, part 4 की value हमारे पास है, 34,128, 34,128, इसको चेक करना है, हमने कि क्या यह किसी का perfect cube है, यह perfect cube है यह नहीं है, मतलब कि यह जो number हमें given है, यह किसी number का perfect cube है, यह नहीं है, कटने का तरीका फिर हमारे पास वो ही है, जो हम पहले सारी questions में करते हुए आए है, हम इसको prime factorization इसकी कर देंगे, last digit हमारे पास जो है, वो even number है, तो 2 पे यह divide हो जाएगा, 2 पे जब मैं divide करूँगी, तो 2 1 is 2, 2 1 बच जाएगा, 2 7 0 14, 1 चोटा है, 0 लगाएगे, 2 6 0 12 आ जाएगा, 2 4 0 8 आ जाएगा, फिर से करेंगे, इसको 2 पे डिवाइड तो यह आजाएगा, हमारे पास 2 8 0 16, 1 बचेगा, 2 5 0 10 हो जाएगा, यहां से, और 2 3 0 6, 2 2 0 4, फिर से यह last digit हम देख रहे हैं, कि even number है, तो फिर से यह 2 पे डिवाइड हो जाएगा, 2 पे डिवाइड हो जाएगा, 2 4 0 8, 2 2 0 4, 1 बच 2 6 0 12, 2 6 0 12, अगें 2 पे, 2 2s are 4, 2 1 is 2, 2 3s are 6, 2 3s are 6, 2 3s are 6, अब हम इसको देखते हैं, तो 3 प्लस 3 6, 7 8 और 9, मतलब कि यह 3 के table का number आ गया है, हमारे पास 3 का multiple बन रहा है, तो 3 पे डिवाइड कर देते हैं, 3 7s are 21, 3 1 is 3, 1 is 7, 8 और 9, फिर से 3 का number है, 3 2s are 6, 7 1, 11 हो जाएग 3 3s are 9, 10 और 11, 2 बच्चेंगे 3 7s are 21, उसके बाद यह हमारे पास बन रहा है, 7, 8, 9, 10, 11 और 12, फिर से 3 के table का ही number हमारे पास आ रहा है, 3 7s are 21, 2 बच्चेंगे 3 9s are 27, हाँ जी 3 9s are 27, लास्ट इजिट हमारे पास आ गया है, 79, 79 जो है, यह किसी भी number से divide नहीं होता, यह 79, 1 is 79, अब यहां से देखें, तो यह हमारे पास जो है, यह एक set बन जाएगा, 2 के cube का, और यहां से 3 cube आ जाएगा, यह 2 बच जाएगा, अकेला और यह 79 बच जाएगा, अकेला इसको जड़ा लिख के हम देखते हैं कि क्या चीज़े हमारे पास आई है, इसको मैं 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2, 1, 2, 3, 4, हां जी, और फिर है 3 multiplied by 3 multiplied by 3, नीचे लिखनी हूँ, 3 और 79, अब मैं अगर इनकी pairing करती हूँ, उनको set बनाती हूँ, तो यह set बन जाएगा, यह वाला इसके साथ set बन जाएगा, यह और यह अकेले रह जाएगा, हमारे पास क्या चाएगा, 2 पावर 3 multiplied 3 multiplied by 3, multiplied by 2, multiplied by 79, अब जब हम इसको solve करेंगे, इसका cube root लेने लगेंगे, तो यह 2 और 3 तो solve होके हमारे पास आजाएगा बाहर, ठीक है, यह आजाएगा यह, लेकिन अंदर हमारे पास cube root में क्या पढ़ा रहेगा, 2 multiplied by 79, यह इनको हम solve नहीं कर सकते हैं, यह किसी का भी perfect cube नही है, तो इसका मतलब यह हुआ कि 34,128 जो है, यह किसी भी number का perfect cube नहीं है, यहाँ पे हमारा question number 3 complete हो जाता है, और question number 4 जो है, next में करते हैं,